Good morning dear students and respected parents. तो आज हम हिंदी का पाठ पाँच करेंगे, जो कि है जियो और जीने दो। खुली हवा के हम हैं प्राणी, आज़ादी से जीते हैं, अपनी मर्ज़ी से चुगते दाना, बहता पानी पीते हैं। ये जो है जियो और जीने दो कविता, ये चिड़िया पक्षियों के ऊपर लिखी गई है। यहाँ पे ये बोल रहे हैं, पक्षी बोल रहे हैं कि हम खुली हवा के प्राणी हैं, ठीक है, आज़ादी से जीते हैं, यानी कहीं भी उड़ सकते हैं, कहीं भी जाते हैं, अपनी मर्ज़ी से दाना चुगते हैं, दाना खाते हैं और बहता जो पानी होता है उसे पीते हैं। रंग बिरंगे पंख हमारे, हम बादल तक उड़ जाते हैं, पेड़ों की शाखा का मान बिछौना, संध्या को सो जाते हैं। ये बोलते हैं कि हमारे रंग बिरंगे कलरफुल हमारे पंख होते हैं, बादल तक ये उड़ते हैं, ठीक है, और पेड़ों की शाखा में ये अपना घोंसला बनाकर रात को वहाँ सोते हैं। देशों की सीमा तोड़ी हमने, सब में प्यार फैलाया है, आज़ादी है संदेश हमारा, पर तुमसे नफ़रत को पाया है। ये बोलते हैं कि देश की सीमा तोड़ी हमने, जैसे हम इंसान हैं, हम किसी भी देश में जाने के लिए हमें परमिशन की ज़रूरत होती है, किसी अदर देश में जाने के लिए, कंट्री में जाने के लिए, लेकिन ये ये किसी भी देश में उड़ के जा सकते हैं। ये आज़ादी का संदेश फैलाते हैं, यानी देखो कि हम पक्षी कैसे आज़ाद हैं, हम किसी भी देश में जा सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, कहीं दूसरे देश के पक्षी से जाके मिल सकते हैं, तो प्यार और आज़ादी की भावना फैलाते हैं, लेकिन तुम इंसान हमसे नफ़रत करते हो, ऐसा ही पक्षियों का बोलना है। हमें न पकड़ो, हमें न छेड़ो, बस आज़ादी से जीने दो। पक्षी कहते हैं कि हमें पकड़ो मत, हमें पकड़ के जाली में बंद करके, केज में बंद करके मत रखो, हमें छेड़ो भी मत, हमें आज़ादी से जीने दो। निर्ममता से हमें न मारो, हे इंसानों जियो और जीने दो। और हमें मारो भी मत, शिकार करने के लिए कई बार लोग पक्षियों को मारते हैं, तो हमें मत मारो, आप लोग भी जियो और हमें भी जीने दो, ठीक है। तो ये इस कविता का एक्सप्लेनेशन था। अब देखते हैं शब्दार्थ। आज़ादी का मतलब है स्वतंत्रता, ठीक है। प्राणी यानी जीवधारी, मतलब जो इंसान जीते हैं, जिनके पास जीवन है, उनको प्राणी कहते हैं। चुगना यानी एक एक दाना उठाकर खाना, जैसे चिड़िया खाती। संध्या यानी शाम, शाख यानी पेड़ की डाल, बिछौना यानी बिस्तर, जैसे आपके पास भी होगा। सीमा यानी सरहद, जान रहे हैं आप, ठीक है। संदेश यानी विचार आगे बढ़ाना, ठीक है। नफरत यानी घृणा और निर्ममता यानी क्रूरता, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित पंक्ति पूरा कीजिए। देखिए यहाँ पे आप इसको चैप्टर से कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। सेकंड देखिए, कविता के आधार पर सही विकल्प लगाइए। पंछियों को पसंद है दाना चुगना, ऊंचा उड़ना, पानी पीना, आज़ादी से जीना। तो पंछियों को क्या पसंद है? आज़ादी से जीना। पंछियों का बिछौना है पेड़, पेड़ की डाल, पत्तियां या पौधे, तो पेड़ की डाल। पंछियों को इंसान से क्या मिला है? तो नफरत। पंछी दुनिया को क्या देना चाहते हैं? अपनी भाषा, अपनी दाना, आज़ादी का संदेश, निर्ममता का संदेश, तो आज़ादी का संदेश, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आंसर जो मैं आपको अभी बता देती हूँ, फिर आपको लिख के ग्रुप में सेंड करूँगी। इस कविता में किसने किससे और क्या कहा है, एक पंक्ति में लिखिए। तो इस कविता ने पंछियों ने हम इंसानों से कहा है कि जीने और जीने दो। पेड़ों की शाखा को बिछौना क्यों माना है? पेड़ों की शाखा को बिछौना इसलिए माना गया है कि पंछी अपना बिस्तर बिछौना बचा के घोंसला बना के वहीं रहते हैं। देशों की सीमा देशों की सीमा तोड़ी हमने पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। देशों की सीमा तोड़ी पंक्ति का आशय यह है कि चिड़िया जो है, पक्षी जो है, वो कहीं भी उड़ जाते हैं, किसी भी देश में चले जाते हैं, उनके लिए कोई सीमा नहीं है। वो किसी दे, दूसरे देश में जाके फिर वापस अपने देश आ जाते हैं और किसी दूसरे देश चले जाते हैं, ठीक है। पंछियों को निर्ममता से मारने की चर्चा कक्षा में कीजिए, कोई उदाहरण लिखिए, ठीक है। तो पंछियों को लोग शिकार के लिए, ठीक है, या पकड़ने के लिए मारते हैं, ठीक है, तो इसकी चर्चा करेंगे। उसके बाद देखिए उचित विकल्प। हम्म, आज़ादी का अर्थ है मन मर्जी से काम करना, मन मर्जी से बिना दूसरे को नुकसान पहुंचाए काम करना, मन होने पर भी काम ना करना, दूसरे के मन से काम करना। तो आज़ादी का मतलब है मन मर्जी से बिना दूसरे को नुकसान पहुंचाए काम करना। निर्ममता का पर्यायवाची नहीं है क्रूरता, अत्याचार, अनुशासनहीनता, ममता, ठीक है, तो ममता। प्यार का विलोम है, ठीक है, स्नेह, प्रेम, नफरत, चाहत। तो यहाँ जो स्नेह है, प्रेम है, चाहत है, ये तीनों का मतलब ही प्यार होता है, नफरत है इसका विलोम। र के रूप के अनुसार सही विकल्प चुनिए, ठीक है। तो देखिए प्रेम, परेम, प्रेम, प्रेम, मर्जी, मर्जी। तो देखिए प्रेम, ठीक है, तो प्रेम में आएगा, और देखिए मर्जी तो मर्जी में आएगा, ठीक है। I hope आप लोगों को चैप्टर समझ में आया होगा। बाकी मैं आपको इसके नोट्स आप लोगों के ग्रुप में सेंड कर दूंगी। Okay, thank you.